इगल किसी भी जानवर के उपर अटेक करने से पहले एक बार भी नहीं सुथता है लेकिन दोस्तो जो कवे होते हैं वो इगल को हर बार परिसान करते रहते हैं पर इसके बाद भी इगल कभी कवे पर अटेक नहीं करता है लेकिन ये सवाल आता है कि आखिर इगल कवे पर अटेक क्यों नहीं करता है। दरसल दोस्तों जब कवे इगल को परसान करते हैं तब इगल उन पर अटेक नहीं करता है बलकि वो आसमान में और उचाई पर उचाई पर उचने लगता है। वैसे आपको कौन सा जंगली जानों और अच्छा लगता है कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा